नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है D.P.Pandey और आज के इस वीडियो में एक व्यूवर्स के पूछे गए सवाल का आंसर देंगे। वो सवाल पूछते हैं कि मेरे पर एक FIR दर्ज हुई थी, उस समय मेरी उम्र 16 साल थी, लेकिन पुलिस ने अपने रिकॉर्ड में मेरी उम्र को 21 साल बताया है और chargesheet न्यायालय भेज दिया है, तो ऐसी स्थिति में मुझे क्या करना चाहिए? तो अक्सर ऐसा होता भी है कि जब पुलिस विवेचना करती है और अभियुक्त व्यक्ति उन्हें अपना कोई रिकॉर्ड देता नहीं है या ऐसा कोई रिकॉर्ड जिससे ये प्रूफ नहीं होता कि उसकी उम्र क्या है, कभी-कभी पुलिस तो विवेचना ही नहीं उसमें करती है और सामने वाले के चेहरे को देखकर एक आइडिया लगा लेती है कि इसकी एज इतनी होगी, एक अंदाज़ा लगा लेती है और अंदाज़ा फेल कर जाता है, क्योंकि आदमी की बनावट शरीर की उससे पता कहीं नहीं चलता है कभी-कभी कि उसकी एक्चुअल एज क्या है। तो कभी-कभी इस चक्कर में भी उम्र का बड़ा अंतर आ जाता है। खैर, जैसे भी यदि उम्र कम थी और उसे ज़्यादा लिख दी गई है और पुलिस ने उम्र उस आपकी ज़्यादा बताया है, आपकी उम्र 16 साल है लेकिन 21 साल बता दिया है और chargesheet को न्यायालय प्रेषित कर दिया है, तो ऐसी स्थिति में आपको न्यायालय में, जिस न्यायालय को chargesheet भेजी गई है उस न्यायालय में आप अपीयर होइए और एक एप्लीकेशन दीजिए कि आपकी उम्र इतनी है और उम्र के को वेरीफाई करने के लिए आपको अपना हाई स्कूल का, आठवीं का जितना तक भी पढ़े हैं जिस पे लिखा हुआ है जन्मतिथि आपकी, वो रिकॉर्ड आप उस कोर्ट में देते हैं कि मेरी उम्र ये है और घटना के समय मैं इतने वर्ष, इतने माह, इतने दिन का था, जैसा कि आपने बताया कि 16 साल का था। तो एक्चुअल डेट निकालिए और उस डेट में आप कितने वर्ष, कितने माह, कितने दिन के होते हैं उस कोर्ट को बताएंगे। किस कोर्ट को बताएंगे? जिस कोर्ट में chargesheet भेजी गई है। और वहां आप एक प्रेयर करेंगे कि मैं Juvenile हूं, मेरी उम्र कम है जिस समय घटना हुई थी, तो वह न्यायालय Juvenile court को यानी किशोर न्याय बोर्ड को, Juvenile justice बोर्ड को पत्रावली भेज देगी। क्योंकि आप Juvenile हैं तो आपके जो विचारण होंगे, जो बेल की कार्रवाई होगी, आपको जमानत Juvenile court देगी और वो पत्रावली वहाँ ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो इसमें बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपको लगता है कि मुझे जमानत करानी है मुझे जो हमारी कार्रवाई है वो Juvenile court में चले, तो जो कोर्ट है, जो प्रॉपर कोर्ट जिसमें भेजा गया है, जो क्षेत्राधिकार वाला न्यायालय है, उस कोर्ट में आप एप्लीकेशन मूव कर सकते हैं और वो बड़े आराम से चला भी जाता है। और इसके कई फायदे भी हैं कि Juvenile मामले में यदि आपको, आपके ऊपर कोई ऐसा आदेश होता है तो वो आदेश आपके कैरियर को प्रभावित नहीं करेगा, जबकि बाकी मामलों में कैरियर को प्रभावित कर सकता है। इसलिए ये ध्यान रखें, जब भी ऐसी स्थिति आती है तो Juvenile court के लिए वो पत्रावली ज़रूर भिजवा लेना चाहिए। इससे उन बच्चों को, उस पढ़ने लिखने वाले बच्चों को काफ़ी राहत रहती है। तो सवाल बहुत अच्छा था, इससे और लोगों को भी जानकारी मिली होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर लिखिएगा कि इस वीडियो को आप किस शहर से देख रहे हैं। धन्यवाद।